नमस्ते, मैं हूं जसप्रीत कौर। कोरोना केसेस काफी तेजी से बढ़े हैं, ऐसे में मास्क सबसे बड़ा हथियार है। मास्क पहनकर आप और आपका परिवार दोनों सुरक्षित रह पाएंगे। इसको लेकर के हमने कैंपेन भी शुरू किया है, #मास्क पहनो इंडिया। आप खुद से ये प्रण लीजिए कि जब तक ये महामारी है आप मास्क नहीं उतारेंगे। Chhattisgarh के दो अधिकारियों के वीडियो वायरल हुए हैं। दोनों अधिकारी Chhattisgarh के सूरजपुर जिले के हैं। पहली तस्वीर में सूरजपुर के डीएम Ranbeer Sharma हैं, जिन्होंने एक लड़के को lockdown में दवा लेने जाने पर बदसलूकी की। तो दूसरी तस्वीर भी सूरजपुर के भया थान के SDM प्रकाश सिंह राजपूत की है, जिन्होंने कोरोना नियम तोड़ने पर एक लड़के को थप्पड़ मारा, फिर डंडे से पिटाई करवाई। Chhattisgarh के सूरजपुर के डीएम Ranbeer Sharma पर लोगों से बदसलूकी का आरोप लगा है। कोरोना की वजह से जिले में lockdown लगा है, लेकिन जरूरी सेवाओं को इसमें छूट है। आरोप है कि lockdown के समय एक लड़का दवाई का पर्चा लेकर मेडिकल स्टोर जाने को निकला। इसी बीच जिलाधिकारी खुद दलबल के साथ lockdown का मुआयना करने निकले। इस बीच सड़कों पर लोगों को आता जाता देख वो बेफर पड़े। उनकी नजर उस लड़के पर पड़ी। उन्होंने अपने साथ चल रहे सुरक्षाकर्मियों से कहकर पहले उस लड़के को रुकवाया और उसे एक चांटा रसीद कर दिया। इस बीच वो लड़का दवाई की पर्ची भी दिखाता रहा, लेकिन कलेक्टर रणबीर ने उसकी एक ना सुनी। उसका मोबाइल छीनकर उसे सड़क पर पटक दिया। डीएम को शक था कि लड़का उसका वीडियो बना रहा है, जबकि लड़का सफाई देता रहा कि दवाइयां लेने जा रहा है। कलेक्टर Ranbeer Sharma का इससे भी दिल नहीं भरा तो उन्होंने अपने हाथ साथ चल रहे पुलिस वालों को लाठी लाकर उसे पीटने का आदेश दिया, जिसके बाद पुलिस वालों ने भी अपने साहब के आदेश का पालन करते हुए लड़के पर ताबड़तोड़ लाठियां बरसाई। बताया गया कि वो लड़का दवाई लेने मेडिकल स्टोर के लिए निकला था। इसी बीच डीएम Ranbeer Sharma ने उसे रुकवा लिया। इसके लिए उसने दवाई की पर्ची भी दिखाई, लेकिन कलेक्टर ने उसे चांटा रसीद कर दिया और अपने सुरक्षाकर्मियों से कहकर डंडे भी बरसवाए, जिसका वीडियो वायरल है।
कौन सा टेस्ट कराने गए थे इधर?
अरे सर वो दादी का दे गया था, नहीं तो नहीं निकलते हैं वैसे हम लोग घर से बाहर, इसीलिए गए। नहीं नहीं ये है सर। अरे सर वो बता रहा भाई,
देख रहे हो, देख रहे हो, मारो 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 मारो।
सर पर्ची के लिए गया। अरे भगवान की कसम टेस्ट करा के गया था आपके सामने। टूट जाएगा सर,
ये देखो, ये रिकॉर्ड कर रहा है वीडियो।
फोन कहाँ रिकॉर्ड किया मैं? अरे पर्ची तो फोटो दिखा रहा हूँ भगवान की।
पे FIR कर
अरे भगवान की कसम रिकॉर्ड नहीं किया हूँ।
पे FIR करो,
वो भैया कहाँ गए?
इस पे FIR करो,
वो भैया थे।
गाड़ी में FIR करो।
चाबी दो पहले, आप मोबाइल में देख लीजिए। चाबी दो।
हमारे सहयोगी आदित्य राय लाइव मौजूद हैं। आदित्य, सवाल ये खड़ा होता है कि ये डीएम का कैसा सलूक है? लोगों पर गुंडागर्दी कर रहे हैं, आम लोगों पर रौब झाड़ रहे हैं।
जी जसप्रीत, बिल्कुल ही ये गुंडागर्दी है। बिल्कुल सड़क पर उतरकर जो इमरजेंसी के समय के दौरान दवाइयां लेने जो लोग जा रहे हैं उनकी पुलिस से पिटाई करना और उसके बाद खुद उन पर थप्पड़ रसीद करना, ये बेहद ही बेहुदा और शर्मनाक है। ये जो है पहला मामला नहीं है। इस तरीके से डीएम के खिलाफ कई बार शिकायतें आई है। डीएम जो है सड़कों उतरकर गुंडागर्दी करते रहे हैं, अपने मातहत कर्मचारी उनके मातहत काम करते रहे हैं, उन पर भी दबाव बनाते रहे हैं। कल का जो वाकया हुआ वो बिल्कुल ही शर्मसार कर देने वाला है। सड़क पर डीएम पूरी पुलिस फोर्स के साथ तैनात रहे और जो लोग इमरजेंसी में दवाइयां लेने के लिए निकल रहे थे उन लोगों की लाठी डंडों से पुलिस से पिटाई करवाई। कलेक्टर ने ही नहीं, डीएम ने ही नहीं लोगों को पीटा, बल्कि उनके मातहत जो एसडीएम काम कर रहे हैं राजपूत जी, उन्होंने भी लोगों की पिटाई की, थप्पड़ रसीद किया। जब डीएम साहब ही लोगों की पिटाई पर आमदा है तो इसका असर उनके मातहत कर्मचारियों पर भी पड़ा और एसडीएम साहब ने भी लोगों की पिटाई की। इसको लेकर लोगों में काफी रोष है और लगातार जो वीडियो हम दिखा रहे हैं, News18 India जो वीडियो दिखा रहा है डीएम साहब का, एसडीएम साहब का, उस वीडियो को लगातार ट्विटर पर, फेसबुक पर, जितने भी सोशल मीडिया के ऐप है, लगातार शेयर किया जा रहा है और काफी जो है डीएम साहब की आलोचना इन सारी चीजों के लिए।
जी
जसप्रीत।
ठीक है आदित्य, लौटेंगे आपके पास। आइए एक बार फिर से आपको Chhattisgarh के डीएम Ranbeer Sharma की बदसलूकी का वो वायरल वीडियो दिखाते हैं जिसमें वो एक लड़के को दवा की पर्ची दिखाने के बावजूद पिटाई कर रहे हैं। लड़का मोबाइल फोन में भी डॉक्टर की पर्ची को दिखाता है, इसके बावजूद डीएम उस पर भड़क जाते हैं, उसका मोबाइल सड़क पर पटक देते हैं।
कौन सा टेस्ट कराने गया थे बेटा?
अरे सर वो दादी का दे गया था, नहीं तो नहीं निकलते हैं वैसे हम लोग घर से बाहर, इसीलिए गए। नहीं नहीं ये है सर। अरे सर मैं बता रहा भाई,
देख रहे हो, देख रहे हो, मारो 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 मारो।
अरे सर पर्ची के लिए गया। अरे भगवान की कसम टेस्ट कराने गया था आपके सामने। उड़ जाएगा सर।
ये रिकॉर्ड कर रहा है वीडियो,
फोन कहाँ रिकॉर्ड किया मैं? अरे पर्ची को फोटो दिखा रहा हूँ भगवान की।
इस पे एफआईआर कर दो,
अरे भगवान की कसम रिकॉर्ड नहीं किया हूँ।
इस पे एफआईआर करो,
वो भैया कहाँ गए?
इस पे एफआईआर करो,
वो भैया थे। अरे भगवान,
गाड़ी में है।
चाबी दो पहले। आप मोबाइल में देख लीजिए। चाबी दो।
News18 से बातचीत में Chhattisgarh के मंत्री टीएस सिंहदेव ने डीएम Ranbeer Sharma के व्यवहार को शर्मनाक बताया। उन्होंने भरोसा दिया कि वो मुख्य सचिव से इस मामले में बात करेंगे।
ये आपत्तिजनक है और प्रजातंत्र में इस प्रकार की व्यवहार स्वीकार नहीं है। मैं चीफ सेक्रेटरी से इस बाबत बात करूंगा। ये तो प्रशासनिक मामला है, वो देखेंगे। चीफ सेक्रेटरी से बात करूंगा और वो कलेक्टर के संदर्भ में जो भी कार्रवाई करना है वो करेंगे। अब ये हर व्यक्ति का अपना स्वभाव होता है, लेकिन माफी मांगी है, मेरे को उसकी जानकारी नहीं थी, तो ये पहला उचित कदम है। लेकिन अवश्य चीफ सेक्रेटरी से मैं बात करूंगा। ये अमानवीय व्यवहार है, ये स्वीकार नहीं है। मैं केवल एक मंत्री हूँ, डायरेक्ट कलेक्टर के ऊपर कोई एक्शन नहीं ले सकता। मैं इसीलिए कहा कि उनके जो सबसे बड़े अधिकारी हैं, जिनके अधीन वो काम करते हैं, उनसे मैं इस बाबत बात करूंगा।
आदित्य, टीएस सिंहदेव कह रहे हैं कि वो चीफ सेक्रेटरी से बात करेंगे और सवाल यही खड़ा होता है कि आखिरकार इन डीएम पर कार्रवाई कब तक होगी?
जी बिल्कुल जसप्रीत, टीएस सिंहदेव जी ने जैसे कहा कि वो चीफ सेक्रेटरी से बात करेंगे तो हो सकता है कि बहुत जल्द ही डीएम साहब का कार्रवाई हो जाए, लेकिन ये डीएम साहब का पहला मामला नहीं। 2015 में डीएम साहब को एंटी करप्शन ब्यूरो ने रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया था। उस वक्त उनके अंदर मातहत एक पटवारी काम करता था और उस पटवारी को लगातार एक मामले में 40,000 रुपए की घूस जो है वो एसडीएम उस वक्त जो है रणबीर सिंह कांकेर के एसडीएम थे, Chhattisgarh के कांकेर के, कंटिन्यूस जो है उस पटवारी को रिश्वत के लिए परेशान किया जा रहा था। एसडीएम उस वक्त ये थे और ब्यूरो के बाद जब उस पटवारी की तो कलेक्टर साहब को उस वक्त रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया था। तो उस वक्त भी कलेक्टर साहब को रायपुर जो है कि वो कांकेर से रायपुर अटैच कर दिया गया था और कारण उस मामले में अभी तक लंबित है, पूरी तरीके से उस मामले की जांच जो है वो अभी तक नहीं हो पाई है।
जी,
वो अभी जो जांच के अंतर्गत मामला है।
तो यानी कि Ranbeer Sharma का, जो कि सूरजपुर के इस वक्त डीएम है, विवादों से पहले से नाता उनका रहा है और उनका इस तरीके का ये व्यवहार पहली बार देखने को नहीं मिला है। पहले भी इस तरह की हरकत वो कर चुके हैं। दरअसल Chhattisgarh के सूरजपुर के डीएम Ranbeer Sharma ने लड़की के साथ ही बदसलूकी नहीं की, बल्कि ऐसे लोगों को भी पीटने के आदेश दे दिए जो कोरोना में ड्यूटी करने जा रहे थे। पहले ऐसे लोगों को डीएम ने पुलिस वालों को आदेश देकर रुकवाया, उन्हें पीटने के निर्देश दे दिए। इस बीच कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने सफाई दी, अपना पहचान पत्र और कोविड में ड्यूटी का आदेश दिखाया, जिसके बाद ही वो वहां से जा सके।
मारो डंडा, मारना यार।
ड्यूटी लगा है मेरा कोविड में।
मारो डंडा, मारना यार।
ड्यूटी लगा है मेरा कोविड में।
मारो डंडा, मारना यार।
ड्यूटी लगा है मेरा कोविड में।
मारो डंडा, मारना यार।
ड्यूटी लगा है मेरा कोविड में।
आरोप है कि डीएम Ranbeer Sharma ने जो भी वहां से निकला उसके साथ ऐसा सलूक किया कि वो जैसे कोई जुर्म करके आया है। lockdown तोड़ने पर Ranbeer Sharma ने कुछ लोगों को तो मौके पर ही पुलिस वालों से पिटाई करवाई। इसमें कई लोग ऐसे भी थे जिनसे डीएम ने उठक बैठक भी लगवाई। हालांकि कुछ लोग सिर्फ जुर्माना देकर ही छूट गए। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, पीएम मोदी अहम बैठक करेंगे, यास तूफान पर चर्चा करेंगे। तो यास तूफान जो कि बंगाल की खाड़ी में टकरा सकता है और इसको लेकर के सुबह 11 बजे पीएम मोदी की अहम बैठक होने वाली है। इसमें गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहेंगे, क्योंकि यास तूफान जो कि तबाही मचा सकता है, इसको लेकर के पीएम मोदी की ये बैठक काफी अहम मानी जा रही है। और यास तूफान, इससे पहले जो टाउटे तूफान का कहर था वो देखने को मिला था और यास तूफान भी बड़ी चुनौती है। ऐसे में पीएम मोदी की ये बैठक काफी अहम हो जाती है, जिसमें गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहेंगे और तैयारियों की जानकारी लेंगे, रणनीति बनाएंगे कि कैसे यास तूफान से निपटा जाए, क्योंकि यास तूफान ये भी भारी तबाही मचा सकता है और 25 से 26 तारीख के बीच इसके बंगाल की खाड़ी में टकराने की संभावना है। ऐसे में पीएम मोदी की ये बैठक काफी अहम है जो कि आज सुबह 11 बजे होगी। इस बैठक में पीएम मोदी के अलावा गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहेंगे और यास तूफान पर चर्चा करेंगे कि यास तूफान से कैसे निपटा जाए और जो टाउटे तूफान के समय देखने को मिला था, क्योंकि कई राज्यों में इसने तबाही मचाई थी और कई लोगों की मौत भी हुई थी और उसी टक्कर का है यास तूफान, यानी कि काफी खतरनाक है। जनक दवे हमारे सहयोगी फोन लाइन पर मौजूद है। जनक, यास तूफान भी काफी चुनौती वाला है और ऐसे में पीएम मोदी की यह बैठक काफी अहम हो जाती है।
बिल्कुल, देखिए बे ऑफ बंगाल में ये साइक्लोन यास पूरी तरह से एक लो डिप्रेशन में है और 26 तारीख के आसपास वो तटीय इलाकों खासतौर पे उड़ीसा और वेस्ट बंगाल जो अभी अनुमान लगाया जा रहा है। ऐसे में पीएम आज पूरी प्रिपेयर्डनेस को लेकर मीटिंग करने वाले हैं, जिसमें सारे आला अफसर होंगे, गवर्नमेंट अफसर होंगे, जिसमें एनडीएमए जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के अलावा secretary of telecom, power, civil aviation और साइंस, ये सारी सेक्रेटरीज होंगी। उनके साथ रिव्यू होगी कि किस तरीके से प्रिपरेशन है साइक्लोन यास को लेकर, क्योंकि जब भी साइक्लोन आता है तो अमूमन जो बिजली के खंभे होते हैं या पेड़ होते हैं वो उनको नुकसान पहुंचाता है। तो ऐसे में टेलीकॉम और पावर सिविल एविएशन के साथ साथ बाकी जितने भी मिनिस्ट्री हैं उन सभी अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे कि क्या क्या तैयारी हो।
जी
साथ में राज्य सरकारों से उसके बाद अवगत कराया जाएगा कि केंद्र सरकार की ओर से कितनी तैयारी है और कोई मदद की जरूरत है तो केंद्र सरकार उसके लिए मदद के लिए तैयार है।
ठीक है जनक, तो पीएम मोदी बैठक करने वाले हैं सुबह 11 बजे। गृह मंत्री इसमें मौजूद रहेंगे, साथ ही तमाम अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। यास तूफान को लेकर के चर्चा होगी। अब एक बार बात फिर से सूरजपुर के डीएम की करते हैं। सूरजपुर के डीएम Ranbeer Sharma सामने आए और अपने किए पर उन्होंने माफी मांगी। उन्होंने दावा किया कि लड़के के पास दवा की पर्ची नहीं थी और उसने गाड़ी नहीं रोकी थी।
आज जो घटना हुई उसके लिए मुझे खेद है। मैं सबसे माफ़ी मांगता हूँ। मेरा कतई ये आशय नहीं था कि किसी का अपमान करना। <coughs> जिन व्यक्ति का वो वीडियो है वो बाइक के ऊपर जो है वो जा रहे थे और मैं उस समय वहाँ मौजूद था। हमने जब पुलिस वालों ने और हमने जब उनको रोका तो वो रुके नहीं और हमें चोट लगने का डर था। जब उनको रोका गया तो उन्होंने कहा कि मैं वैक्सीनेशन लगवाने जा रहा हूँ। उन्होंने एक पर्ची दिखाई जो वैक्सीनेशन से संबंधित नहीं थी। बाद में वो बोले कि मेरी दादी जी <coughs> को मैं देखने जा रहा हूँ। उन्होंने बदतमीज़ी की, मैंने आवेश में आके उनको एक चांटा मार दिया। मैं माफ़ी मांगता हूँ अपने इस व्यवहार के लिए।
आदित्य हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। आदित्य, सूरजपुर के डीएम Ranbeer Sharma ने माफी तो मांग ली और अपनी सफाई भी दी, लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि क्या इस कृत्य के लिए केवल माफी काफी है?
देखिए जसप्रीत, माफी बिल्कुल भी काफी नहीं है और माफी मांगी भी तो कब माफी मांगी? डीएम साहब ने माफी तब मांगी जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा था और कल रात जब कई मीडिया हाउसेस के फोन उनके पास गए, खुद मैंने उनको फोन किया कि ये जो वीडियो है इसकी क्या सच्चाई है और आपने कैसे एक युवक को थप्पड़ मारा, कैसे आपने लोगों की जो है पिटाई करवाई, आप एक आईएएस अधिकारी है और ये बिल्कुल ही अशोभनीय कृत्य है। आपको पावर जो है उस जिले को चलाने के लिए दिया गया है, जिले में एडमिनिस्ट्रेशन बना रहे, इसके लिए आपको वहां पर सरकार ने भेजा है, लेकिन डीएम ही जब प्रशासनिक व्यवस्था का मखौल उड़ाएंगे, इस तरीके से लोगों की पिटाई करेंगे, अपने पावर का दुरुपयोग करेंगे, तो इससे लोगों में भय का माहौल होगा। जब इसको लेकर उनसे सवाल पूछे गए तो कल देर रात 1 बजे के आसपास डीएम साहब ने ये वीडियो सोशल मीडिया पर, वीडियो जो है कि ये मीडिया।
जी चलिए ठीक है, तो आदित्य हमारे सहयोगी जानकारी दे रहे थे कि जब वीडियो वायरल होता है, मीडिया में आता है, उसके बाद डीएम साहब माफी मांगते हैं। और इस बीच जो छत्तीसगढ़ सरकार में मंत्री है टीएस सिंहदेव, उन्होंने कहा है कि वो मुख्य सचिव से बात करेंगे और कार्रवाई हो सकती है डीएम पर। छत्तीसगढ़ के सूरजपुर जिले के भैयाथान के SDM प्रकाश सिंह राजपूत का भी वीडियो वायरल है, जिसमें वो लॉकडाउन तोड़ने पर एक लड़के को थप्पड़ जड़ देते हैं। इसके बाद वो उस लड़के की डंडे से पिटाई करते हैं। बताया गया कि जिस लड़के को SDM ने थप्पड़ मारा वो लॉकडाउन में कोरोना नियम तोड़कर बाहर निकला था, जिसके बाद अफसर ने उसे थप्पड़ मार दिया।
अभी एफआईआर करूंगा तो जेल भी जाएगा।
छत्तीसगढ़ के सूरजपुर से हैरान करने वाला ये वीडियो सामने आया था, जिसमें डीएम Ranbeer Sharma सड़क पर निकले लोगों से काफी सख्ती से पेश आते दिखाई दिए। आरोप है कि उन्होंने जरूरी काम या फिर दवा लेने के लिए निकले लोगों पर भी कार्रवाई की। कोरोना के खतरे को देखते हुए छत्तीसगढ़ में भी 31 मई तक कर्फ्यू लगा है और इसका कड़ाई से पालन करवाने के लिए सूरजपुर के डीएम Ranbeer Sharma खुद सड़क पर उतरे। उन्होंने पहले लोगों से घरों से बाहर निकलने की वजह पूछी, फिर बीच रास्ते पर ही सजा देते दिखाई दिए। आरोप है कि जो लोग जांच करवाकर अस्पताल से लौट रहे थे, उसके साथ भी डीएम सख्ती से पेश आए।
कौन सा टेस्ट कराने गए थे इधर आओ।
अरे सर वो दादी का दे गया था, नहीं तो नहीं निकलते हैं वैसे हम लोग घर से बाहर।
डीएम का एक्शन यही नहीं रुका। पहले उन्होंने इस लड़के का मोबाइल फोन छीनकर उसे जोर से जमीन पर पटक दिया, फिर उसे तमाचा भी जड़ा। इसके बाद उन्होंने वहां मौजूद पुलिस वालों से उस पर डंडे बरसाने का फरमान सुना दिया।
देख रहे हो?
पर्ची के लिए गया।
मारो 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 मारो।
अरे भगवान की कसम।
टेस्ट करा के दिया था आपके सामने।
उस लड़के ने उन्हें डॉक्टर की पर्ची भी दिखाने की कोशिश की, लेकिन इसका कोई असर नहीं हुआ। हालांकि बात यही नहीं रुकी, डीएम Ranbeer Sharma कुछ और जगहों पर भी गए और वहां भी इसी तरह लोगों को बीच सड़क पर सजा देते नजर आए। और एक जगह पर तो एक अस्पताल के कर्मचारी को पूछताछ के लिए रोक लिया गया। आरोप है कि वो भी Ranbeer Sharma की कार्रवाई से बच नहीं पाया। अपने साहब का फरमान सुनकर पुलिस वाले भी नहीं रुके और वो उस पर डंडे बरसाने के लिए आगे बढ़ गए।
ड्यूटी लगा है मेरा कोविड में।
इसके अलावा कुछ जगहों पर लोगों को उनके कान पकड़वाकर उठक बैठक भी लगवाई गई। सड़क पर निकली महिलाओं से भी डीएम कड़ाई से पेश आए। देश अभी कोरोना से उबरने की जंग लड़ रहा है। इस बीच black fugus नाम की बीमारी ने लोगों पर अपना शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। देश के 10 राज्यों में black fugus के 7000 से ज्यादा केस दर्ज किए जा चुके हैं, जबकि 200 से ज्यादा लोगों को इस बीमारी की वजह से मौत हो चुकी है। आलम यह हो चुका है कि हालात को भांपते हुए देश के कुछ राज्यों में black fugus को महामारी घोषित कर दिया गया है।
कोरोना काल में black fugus की चुनौती, 10 राज्यों में black fugus का हमला, देश पर छाया काली मौत का साया। अभी तक जो देश कोरोना काल की चुनौतियों से जूझ रहा था, अब उसी देश में black fugus का दायरा भी बढ़ता जा रहा है। देश के लिए ये नई मुसीबत कितनी बड़ी होती जा रही है, इसका अंदाजा ऐसे ही लगाया जा सकता है कि न सिर्फ इस बीमारी के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है, बल्कि धीरे धीरे ये बीमारी देश में अपने प्रसार का दायरा भी बढ़ाने लगी है। आंकड़े बताते हैं कि देश में 10 राज्य ऐसे हैं जहां black fugus के 7,200 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं, जबकि 200 से ज्यादा लोगों की अब तक इस बीमारी की वजह से मौत हो चुकी है।
म्यूकरमाइकोसिस यानी कि black fugus, देश में कोरोना की खतरनाक महामारी के बीच black fugus के प्रसार ने चुनौतियों का पहाड़ खड़ा कर दिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत ही जल्द black fugus ने देश के 10 से भी ज्यादा राज्यों को अपने शिकंजे में ले लिया है।
black fugus नाम की इस बीमारी ने जिन राज्यों में अपने पांव पसारना शुरू कर दिए हैं, उनमें महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और तेलंगाना जैसे राज्य शामिल हैं।
ये खतरा कितना बड़ा है इसका अंदाजा ऐसे ही लगाया जा सकता है कि जिन राज्यों में इस बीमारी ने तेजी के साथ अपने पांव पसारे हैं, उन राज्यों में इसे महामारी घोषित कर दिया गया है। यूपी 8वां राज्य है जहां black fugus को महामारी घोषित किया गया है।
सबसे पहले तो केंद्र सरकार के मानक के केंद्र सरकार के गाइडलाइन के अनुसार सभी राज्यों को और उत्तर प्रदेश ने भी कल इस महामारी एक्ट के अंतर्गत black fugus को एक गंभीर बीमारी में अधिसूचित कर दिया है। जब आप इसको अधिसूचित करते हैं तो इससे संबंधित जो दवाइयाँ हैं पूरे देश में, अगर उसमें शॉर्ट सप्लाई होता है तो उसको केंद्र सरकार उसके पूरे उत्पादन अपने अंदर ले लेती है।
दिल्ली से सटे गाजियाबाद में black fugus का खतरा साफ महसूस किया जा सकता है। यहां black fugus के अब तक 33 मामले सामने आ चुके हैं। हैरानी इस बात की है कि यहां एक ही निजी अस्पताल में black fugus के 25 मामले रिकॉर्ड किए गए हैं, जिनमें से एक मरीज की इस बीमारी की वजह से मौत भी हो चुकी है।
अभी तक मेरे पास 25 मामले आ चुके हैं। 25 में से एक मरीज जिसका नाम राजा राम था, सिहानी का रहने वाला था, उसको मैंने ऑपरेट किया था। आगे आगे से आंख तक पहुंचा हुआ था फंगस और उसके ब्रेन तक गया हुआ था। उसमें इंजेक्शन एम्फोटेरेसिन आइडियली लगना चाहिए था, जो उस मरीज़ को अवेलेबल नहीं हुआ और उसके कारण हमें उस मरीज़ को खोना पड़ा।
उधर गौतम बुद्ध नगर में भी black fugus नाम की बीमारी अपनी दस्तक दे चुकी है। यहां अब तक black fugus के 20 से ज्यादा मरीज सामने आ चुके हैं। प्रशासन का दावा है कि इस बीमारी से लड़ने वाली दवाओं की किल्लत को दूर कर लिया गया है।
black fugus के भी हमारे यहाँ 21 मरीज अब तक रिपोर्ट हुए हैं और अभी ऐसी कोई डेथ नहीं हुई black fugus से जो कि निश्चित रूप से black fugus से हुई हो। मेरे पास सरकार ने दवाई प्रोवाइड करा दी है मेरठ में और हमने डॉक्टर चंदन को ऑथराइज कर दिया है।
आगरा में भी black fugus ने अपने पांव पसारना शुरू कर दिए हैं। आंकड़ों के मुताबिक यहां अब तक black fugus के 7 मरीज सामने आ चुके हैं। यही वजह है कि प्रशासनिक स्तर पर रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया है। साथ ही एसएन मेडिकल कॉलेज में black fugus के इलाज के लिए 44 बेड तैयार कर लिए गए हैं।
कोरोना के कहर के बीच अब black fugus की दस्तक हो गई है और आगरा में 7 मरीज black fugus के पाए जा चुके हैं अब तक, जिनमें 3 की हालत गंभीर है और एक मरीज का ऑपरेशन किया जा चुका है, सफल ऑपरेशन। तो जो तैयारी की गई है प्रशासन की तरफ से और मेडिकल कॉलेज की तरफ से, तो इस कोविड हॉस्पिटल में 20 बेड बनाए गए हैं black fugus मरीजों के लिए। इसके अलावा ENT department जो है उसमें 20 बेड है, साथ ही साथ मेडिसिन वार्ड जो है वहाँ भी 4 बेड तैयार कर दिए गए हैं black fugus के मरीजों के लिए।
कि अपने डायबिटिक और ब्लड कंट्रोल, जो ब्लड शुगर है उसको कंट्रोल में रखें और अगर कोई भी सिम्टम्स आता है सबसे पहले सर्जिकल इंटरवेंशन ही इसका है, इसलिए तुरंत अपने को एडमिट करा लें ताकि आपका इलाज शुरू हो जाए। जो IMA hospitals हैं उनको भी हम लोगों ने और अपने SN medical और जो भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं उसमें क्लीननेस के लिए विशेष अभियान चलाया हुआ है ताकि कोई भी फंगस जो है, जो हमारा आईसीयू बेड्स है वहाँ से फैले ना, इसकी हमारी तैयारी की जा रही है।
राजस्थान में भी black fugus चुनौती बनता जा रहा है। यहां इस बीमारी के अब तक 700 केस दर्ज किए जा चुके हैं। यही वजह है कि अब सरकार इस बीमारी के मरीजों की पहचान के लिए डोर टू डोर सर्वे की तैयारी कर रही है। साथ ही राज्य के 9 सरकारी अस्पतालों और 11 निजी अस्पतालों में black fugus के इलाज को मंजूरी दे दी गई है।
black fungus के राजस्थान में लगभग 700 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और जैसा इसको राज्य सरकार ने महामारी अधिनियम के अंतर्गत नोटिफाइबल डिजीज घोषित भी कर दिया है। चिरंजीवी योजना में इस रोग के इलाज की व्यवस्था को अनुमत किया गया है। अब जिस तरह से कोविड का ट्रीटमेंट उसके कवरेज में आता है चिरंजीवी योजना के, उसी तरह से black fugus भी आएगा।
चंडीगढ़ में भी black fugus को महामारी घोषित किया जा चुका है। यहां पीजीआई में भर्ती 21 मरीजों की हालत बेहद गंभीर बनी हुई है। दावा किया जा रहा है कि दवाओं और इंजेक्शन की किल्लत ने परेशानियों को और बड़ा कर दिया है।
सब जगह से ही ज्यादा केस, मतलब ये नहीं है पंजाब की आ रहा है, हरियाणा से भी आ रहा है, इवन हिमाचल से भी आने लग गए। सो ये बीमारी जो है सभी जगह।
उधर हरियाणा में अब तक black fugus के 268 मरीज मिल चुके हैं। मुश्किल इस बात की है कि जींद अस्पताल में भर्ती मरीजों को इस बीमारी का इलाज भी नहीं मिल पा रहा है। दवा और डॉक्टर के अभाव में मरीजों को रोहतक रेफर किया जा रहा है।
फिलहाल हमारे पास उसकी सुविधा नहीं है बायोप्सी करने की, तो हमारे पास सरकार की तरफ से यही गाइडलाइन है कि अगर कोई black fugus का सस्पेक्टेड केस आता है तो जींद जिले को रोहतक से इसके साथ अटैच कर दिया गया है, तो हम उसको रोहतक भेज देते हैं ताकि उसका टाइमली इंटरवेंशन कर सकें, बायोप्सी कर सकें और ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकें।
कोरोना की ही तरह black fugus का भी सबसे भीषण कहर महाराष्ट्र पर टूटा है। महाराष्ट्र में black fugus के 2000 से ज्यादा मरीज मिल चुके हैं। इनमें करीब 90 मरीजों की मौत के बाद सरकार टास्क फोर्स बनाने को मजबूर हो गई है। दावा किया जा रहा है कि महाराष्ट्र के पुणे में black fugus के करीब 300 मरीज मिले हैं, जबकि मुंबई में 160 और नासिक में 166 मरीज मिले हैं। नासिक में black fugus की चपेट में आने से 8 मरीजों की मौत भी हो गई है। इसलिए सरकार ने black fugus से निपटने के लिए पूरा जोर लगा दिया है।
black fungus के जिस तरीके से केसेस आ रहे हैं, कई राज्यों ने इसे महामारी घोषित कर दिया है। महाराष्ट्र में कई जगहों पर इंजेक्शन्स नहीं मिल रहे हैं, लगातार पेशेंट बढ़ते जा रहे हैं। कैसे देख रहे हैं महाराष्ट्र सरकार इसको?
ये कोरोना नया नया वायरल हो रहा है, ये ब्लैक फंगस अब सामने आया है, इसकी तैयारी जो है देश में किसी के पास भी नहीं है, लेकिन अब ये सामने आया है तो ये भी एक चैलेंज है और इसकी दवाई ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी कैसे उपलब्ध करें, इसके ऊपर जो है टास्क फोर्स काम कर रही है और सरकार बहुत जल्दी इसके ऊपर जो है दवा किस तरीके से उपलब्ध की जाए उस पर काम कर रही है।
जाहिर है कोरोना काल के बीच इस नई आफत ने मुसीबतों की खाई को और चौड़ा कर दिया है। यही वजह है कि राज्य सरकारें जहां एहतियात बरत रही हैं, वहीं लोगों को भी इस बात की हिदायत दी जा रही है कि कोरोना की ही तरह ब्लैक फंगस के मामले में भी लापरवाही बरतना घातक साबित हो सकता है।
केंद्र सरकार ने वैक्सीनेशन पर एक कदम और बढ़ाते हुए निजी और सरकारी ऑफिसों में इसकी मंजूरी दे दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी चिट्ठी के मुताबिक सरकारी और निजी ऑफिस में कर्मचारियों के साथ उसके परिवार वालों को भी टीका लग सकेगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों का वैक्सीनेशन हो सके, इसके लिए कंपनियां अस्पतालों के जरिए सीधे दवा कंपनियों से वैक्सीन खरीद पाएंगी। यूपी में कोरोना कर्फ्यू एक बार फिर बढ़ा दिया गया है। योगी सरकार ने अब 31 मई सुबह 7 बजे तक कर्फ्यू बढ़ाया है। इस बीच यूपी सरकार ने एक बार फिर साफ कर दिया है कि वैक्सीनेशन, औद्योगिक गतिविधियों, मेडिकल संबंधी काम के अलावा आवश्यक अनिवार्य सेवाएं पहले की तरह जारी रहेंगी। एमपी के जबलपुर में बड़ी लापरवाही सामने आई। आरोप है कि मध्य प्रदेश के जबलपुर के सिटी अस्पताल में 171 मरीजों को नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन लगा दिया गया। पुलिस ने दावा किया कि उसकी जांच में इस बात का पता चला। यूपी के चित्रकूट में बारातियों से भरी एक वैन हादसे का शिकार हो गई। इस घटना में 3 लोगों की जान चली गई, जबकि 5 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। छत्तीसगढ़ सरकार ने ब्लैक फंगस को महामारी घोषित कर दिया है। राज्य में ब्लैक फंगस के 102 मामले सामने आए हैं और एक आदमी की मौत हुई है, जिसके बाद राज्य सरकार ने ब्लैक फंगस को महामारी घोषित कर दिया। राज्य में एक दिन में कोरोना के 4000 से ज्यादा मामले सामने आए और 103 लोगों की मौत हुई है। राज्य में एक दिन में 9631 लोग ठीक भी हुए हैं। कोरोना काल में चुनौतियों का एक सिलसिला सा चल पड़ा है। एक मुसीबत खत्म होती नहीं कि दूसरी मुसीबत सामने आ रही है। ब्लैक फंगस के साथ भी कुछ ऐसा है। इस बीमारी में भी लापरवाही की भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। यही वजह है कि स्वास्थ्य महकमा इस नई महामारी को लेकर न सिर्फ लोगों को जागरूक कर रहा है, बल्कि राज्य सरकारों ने भी ब्लैक फंगस से निपटने के लिए प्लान ऑफ एक्शन तैयार कर लिया है।
क्या है ब्लैक फंगस? क्यों बड़ी है ब्लैक फंगस की चुनौती? कैसे फैलती है ये बीमारी?
क्या है black fugus का इलाज? कोरोना काल के बीच आया black fugus नाम का यह शब्द भले ही नया है, लेकिन इसके खतरे की अनदेखी करना बेहद घातक है। सबसे पहले गुजरात के अहमदाबाद के उस मामले को समझते हैं जिसकी वजह से black fugus को हरगिज हल्के में नहीं लिया जा सकता। दरअसल जिस गुजरात में 1000 से ज्यादा लोग इस बीमारी की चपेट में आ चुके हैं और 60 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, उसी गुजरात के अहमदाबाद में बच्चों में black fugus का पहला मामला मिला है। अहमदाबाद में 13 साल का बच्चा black fugus की चपेट में आ गया। बताया जा रहा है कि बच्चे और उसकी मां को कोरोना हुआ था। बच्चा तो कोरोना से निगेटिव आ गया, लेकिन उसकी मां की कोरोना की वजह से मौत हो गई। इस बीच बच्चे की मुसीबत उस वक्त बढ़ गई जब दांत में दर्द और सूजन की शिकायत के बाद black fugus की पुष्टि हुई। फिलहाल बच्चे की जान बचाने के लिए डॉक्टरों को उसके एक तरफ के दांत निकालने पड़े हैं।
हम अभी तक ये मानकर चल रहे थे कि म्यूकोरमाइकोसिस शायद बच्चों में नहीं होगा या बच्चों को कम से कम इतना परेशान हैरान नहीं करेगा, परंतु अभी ये पहला केस हमने देखा है, सो उससे हमारी ये धारणा भी टूट गई है कि म्यूकोरमाइकोसिस बच्चों में नहीं होगा, ये भी हमने देख लिया है। सो जिस तरीके से हमें एडल्ट्स के अंदर बहुत सारे केसेस देखने को मिल रहे थे म्यूकोरमाइकोसिस के, हमने बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस भी देखे, यही सारी चीज़ बच्चों में भी संभव है, ये इस केस ने साबित कर दिया है।
इस बीमारी के खतरे को भी समझिए। किसी मरीज की आंख निकालने की नौबत आ रही है तो किसी के चेहरे के हिस्से को अलग करना पड़ रहा है, तो किसी मरीज के सामने कोई दूसरी चुनौती पेश आ रही है। यही वजह है कि केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को चिट्ठी लिखकर फंगल इन्फेक्शन रोकने के लिए कदम उठाने को कहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कहा गया है कि वो इन्फेक्शन को रोकने और उससे बचाव के लिए अपनी तैयारियों की समीक्षा करें। साथ ही अस्पतालों में सफाई और सैनिटाइजेशन की समीक्षा करें। चिट्ठी में सभी राज्य सरकारों से कहा गया है कि एक हॉस्पिटल इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी बनाई जाए और संस्था के हेड को इसका अध्यक्ष बनाया जाए। इन्फेक्शन के बचाव और कंट्रोल के लिए एक नोडल ऑफिसर बनाने का भी सुझाव दिया गया है, जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट या सीनियर इन्फेक्शन कंट्रोल नर्स हो सकती है। इसके अलावा हॉस्पिटल में इन्फेक्शन प्रिवेंशन कंट्रोल प्रोग्राम बनाने और उसे लागू करने के लिए भी कहा गया है।
black fungus के इलाज की कई दवाइयां बहुत ज्यादा महंगी हैं, इसलिए केंद्र सरकार ने अनुसूचित जाति और जनजाति समुदाय के गरीबों को वित्तीय मदद का ऐलान किया है। केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री ने ट्वीट किया कि इन समुदायों से जुड़े सालाना 3 लाख से कम आमदनी वालों को इलाज में 1 लाख रुपए तक की मदद दी जाएगी। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय का दावा है कि इस बीमारी का कोरोना से कोई लेना देना नहीं है, न ही कोरोना की वजह से ये बीमारी पैदा हुई है।
black fungus बिल्कुल ऐसी बीमारी है जो कि पहले भी होती रही है, जब कोविड था ही नहीं तब भी होती रही है। और उसमें जो मैं कहूँगा मेडिकल स्टूडेंट्स को जो पढ़ाया जाता है कि ये बीमारी डायबिटीज़ में होती है और जब डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड होता है तब खासकर होता है।
म्यूकरमाइकोसिस के लिए इससे पहले भी हमने स्टेट्स को कहा है कि उसको एक नोटिफाइबल डिजीज़ के रूप में नोटिफाई किया जाए। साथ ही पिछली बार मैंने आप लोगों को बताया था कि हम जो ओवरऑल एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू हम केसेस को या स्टेटस को मॉनिटर करने में स्टेट से सहायता लेते हैं, वहाँ पर वह रेलेवेंट फॉर्म्स भी पुट इन कर दिए गए हैं जिसमें कि स्टेट्स वह डिटेल्स नोटिफाई करने के बाद फील्ड स्थायी पर लेते हुए हमें बता पाएँ कि कितने केसेस आए हैं। वह कल ही किया गया है और स्टेट्स उस पर अपना डेटा भरना शुरू करेंगे।
उधर यूपी सरकार का दावा है कि राज्य में ब्लैक फंगस से निपटने के लिए तमाम तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। यहां पीजीआई डायरेक्टर की अध्यक्षता में डॉक्टरों की एक हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है।
बहुत लंबा स्टेरॉयड देने से ब्लैक फंगस, व्हाइट फंगस आप जो देख रहे हैं, इस तरीके का कोरोना निगेटिव होने के बाद इस तरीके की इन्फेक्शन बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं।
जिनको अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है, ऐसे लोगों में ब्लैक फंगस के संक्रमण का ज़्यादा खतरा रहता है, तो ऐसे लोगों का विशेष ध्यान रखा जाए। और जो ओरली जो लोग मार्केट से ऐसे ही ले ले रहे हैं, उनको के लिए ये कहना है कि जब तक कोई चिकित्सक एडवाइस न करे तब तक जो है कॉर्टिसोन वो न लिया जाए।
दरअसल ब्लैक फंगस एक ऐसी बीमारी है जिसके शुरुआती लक्षणों की अनदेखी करना भारी पड़ सकता है, इसलिए समझना जरूरी है कि आखिर ब्लैक फंगस के लक्षण क्या हैं। नाक में सूजन, नाक में सूखापन, नाक का सुन्न होना, गालों पर सूजन, मुंह के अंदर फंगस का पैच, पलकों में सूजन जैसे लक्षण अगर दिखाई दें तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए।
जब जब नाक में समस्या चालू हो, नाक में सूखापन होता है, नाक बंद होती है, नाक सुन्न होती है, गाल में सूजन आती है, ये जो शुरुआती तालवे में खाने में दिक्कत आती है, उस समस्या में ध्यान दें तो आगे बढ़ने के चांस कम हो जाते हैं।
और अगर इन लक्षणों की अनदेखी की जाए तो ये बीमारी कितनी भारी साबित हो सकती है, इसे भी समझ लीजिए।
उनमें देरी में आंखों की रोशनी को आंखों को पकड़ती है, अंधापन कर देती है, दिमाग को पहुंचती है और दिमाग में पहुंचने के बाद बचाना बहुत मुश्किल होता है। आंख में पहुंचने के बाद आंख का पार्ट भी निकालना पड़ता है, रोशनी को ले लेती है, आंख की रोशनी को अंधापन कर देती है जो परमानेंट होता है। तो वो बड़ी जटिल समस्या है, इसलिए शुरुआती अवस्था में इलाज हो तो ज़्यादा बेहतर है।
मध्य प्रदेश में भी ब्लैक फंगस के खिलाफ अभियान को तेज कर दिया गया है। महामारी घोषित होने के बाद राज्य सरकार का दावा है कि हर मरीज का रिकॉर्ड रखा जाएगा। साथ ही राज्य में नेजल एंडोस्कोपी की मुहिम भी शुरू की जाएगी।
ब्लैक फंगस को लेकर सरकार की क्या रणनीति?
देखिए, सरकार ने आज हमने इसको महामारी घोषित किया है और इसका इलाज सुनिश्चित हो सके, इसका आइडेंटिफिकेशन जल्दी से जल्द हो सके, जल्दी इलाज हो सके, इसकी सर्जरी हो सके, इसकी सब व्यवस्था हमने की है। और महामारी के बाद अब एक एक पेशेंट का रिकॉर्ड, उसके बारे में सब जानकारी हम इसकी पूरी इकट्ठा करेंगे और ये सुनिश्चित करेंगे कि लोगों को उचित इलाज समय पर मिल सके। हमने नेजल एंडोस्कोपी का एक मुहिम शुरू की है जिसमें हम इस बीमारी का अर्ली डिटेक्शन कर सकते हैं।
सर, ये जो एम्फोटेरिसिन बी एक अहम इंजेक्शन माना जा रहा है, लेकिन उसको लेके हम हमीदिया अस्पताल गए, हमने कई जगह देखा कतारें लगी हैं, लोगों को नहीं मिल रहे।
ये बात सही है कि एम्फोटेरिसिन बी की देश में बहुत कमी है और इसीलिए लगातार हम केंद्र सरकार से भी बात कर रहे हैं और हमने जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग फार्मास्यूटिकल कंपनी है उससे भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वयं ने बात की है और हम लगातार ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि इसकी आपूर्ति मध्य प्रदेश में आ सके और इसका युक्तियुक्तकरण हम इसके डिस्ट्रीब्यूशन में करें।
सर, एक महंगा इंजेक्शन है, ज़्यादा तादाद में लगेगा, किसी गरीब को होती है तो कैसे कर पाएगा वो?
देखिए, हमने सरकारी मेडिकल कॉलेज में हमारे इसके फ्री ऑफ कॉस्ट माननीय मुख्यमंत्री जी ने पहले ही घोषणा की है कि इसका भी हम इलाज फ्री ऑफ कॉस्ट करेंगे।
उधर महाराष्ट्र में भी ब्लैक फंगस के मरीजों के इलाज के लिए स्वास्थ्य विभाग ने कमर कस रखी है। मुंबई के नायर हॉस्पिटल में ब्लैक फंगस के मरीजों को लेकर डॉक्टरों की एक टीम बनाई गई है, जो सिर्फ ब्लैक फंगस के मरीजों का ही इलाज कर रही है। आइए समझते हैं कि आखिर ये टीम कैसे काम कर रही है।
किस तरीके से जो है पूरा पेशेंट्स का ख्याल रखा जा रहा है, कितने मरीज जो हैं अभी हॉस्पिटल में हैं और कितना जो है वो दिक्कतें आ रही हैं?
अभी फ़िलहाल हमारे हॉस्पिटल में करीबन 30 पेशेंट होंगे, कोविड नॉन कोविड सब मिला के, और उसमें से ज़्यादातर तो नॉन कोविड पेशेंट हैं। उसमें से थोड़े से वो है वो कोविड के दरमियान भी उनको ये फंगस हो गया है नाक के अंदर। और जैसे ही पेशेंट आते हैं हम उनको देखते हैं, हम डायग्नोज करते हैं।
कॉमन सिम्टम्स उनके क्या यूजुअली होते हैं कि कोई भी अनटूवर्ड नेजल सिम्टम, जैसे कोई पेशेंट को जैसे एलर्जी की तकलीफ है उनको तो हमेशा नाक के सिम्टम्स रहते हैं, पर जिस पेशेंट को पहले कभी ज़्यादा सर्दी नहीं हुई है, बोलते हैं जैसे मेरी नाक बंद है या नाक से ब्लीडिंग हो रही है, नाक से कुछ अजीब तरह का स्मेलिंग कर पानी आ रहा है, फेस पे नमनेस हो रही है, जैसे सुन हो जाता है फेस वैसा, आंख में लाली, आंख से पानी निकलना बेकारण एक साइड पे स्पेशली होता है।
वेरी हाई ब्लड शुगर ये फंगस के ग्रोथ के लिए बहुत ही पोषक हो जाती है। तो स्टीरॉइड्स और ये अनकंट्रोल डायबिटीज ये दो मेन है, और प्लीज कोविड की वजह से उनकी जो प्रतिकार शक्ति जो हाफ हो जाती है, तो ये सब एकत्रित उसका परिणाम है कि इतना सर्ज जो हमें दिख रहा है म्यूकरमाइकोसिस के केसेस में।
यानी कोरोना की ही तरह अगर ब्लैक फंगस को लेकर भी लापरवाही बरती जाती है तो ये कई लोगों के लिए जानलेवा बन सकती है। यही वजह है कि देश के तमाम राज्यों का स्वास्थ्य महकमा इस बीमारी से मुकाबला करने के लिए भी युद्ध स्तर पर कोशिशों में जुट चुका है।